Hello friends, study notes education में आपका स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में छत्तीसगढ़ में बिजली विभाग के द्वारा बम्पर 307 पदों की वैकेंसी निकाली गई है, इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। चलिए शुरू करते हैं।
इसी प्रकार से वैकेंसी की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन चालू कर लीजिए ताकि आपको सभी प्रकार की नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त हो सके।
इसमें Chhattisgarh state power holding company limited के द्वारा जूनियर इंजीनियरिंग के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डेट दिए हैं, इसे हम देख लेते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन भरने की तिथि दी हुई है, इसमें उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस से बारह बजे से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसमें लास्ट डेट आपका अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस दिया हुआ है। इसी दिन अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस तक आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। अब हम इसमें वैकेंसी की जानकारी देख लेते हैं। इसमें C S P D C L के द्वारा इलेक्ट्रिकल में एक सौ तिहत्तर पद निकाले गए हैं। उसके बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में टोटल दस पद निकाले गए हैं। कंप्यूटर साइंस में टोटल दस पद निकाले गए हैं। इसी प्रकार C S P G C L में इलेक्ट्रिकल के लिए अट्ठाईस पद निकाले गए हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए तीन पद निकाले गए हैं। कंप्यूटर साइंस के लिए दो पद निकाले गए हैं। मैकेनिकल के लिए सत्ताईस पद निकाले गए हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दो पद निकाले गए हैं। इसी प्रकार C S P T C L के लिए इलेक्ट्रिकल के लिए आठ पद, इलेक्ट्रॉनिक के लिए चार पद, इसी प्रकार सिविल के लिए टोटल चालीस पदों की वैकेंसी निकाली गई है। इन सभी पदों को टोटल मिलाकर तीन सौ सात पदों की वैकेंसी निकाली गई है। अब हम इन सभी पदों की मिनिमम क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। इसमें इलेक्ट्रिकल के लिए तीन ईयर डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक में होने चाहिए। उसके बाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में तीन ईयर डिप्लोमा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में होने चाहिए। कंप्यूटर साइंस के लिए तीन year diploma computer science any government institute में होने चाहिए। उसके बाद मैकेनिकल के लिए तीन ईयर डिप्लोमा मैकेनिकल या प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में होना चाहिए। इसी प्रकार आप इलेक्ट्रॉनिक के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन इस प्रकार देख सकते हैं। इसमें सिविल के लिए तीन ईयर डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग में होने चाहिए। इसमें चयनित अभ्यर्थी को एस एट के तहत पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये दिए जाएंगे। अब हम इन सभी पदों की एज लिमिट देख लेते हैं, जिसमें एक एक दो हज़ार इक्कीस के अनुसार इसकी गणना की जाएगी। इसमें मिनिमम एज लिमिट उन्नीस ईयर दी हुई है और अधिकतम चालीस ईयर अनरिजर्व एवं मेल फीमेल के लिए दिया हुआ है। उसके बाद पैंतालीस ईयर ओबीसी एससी एसटी के लिए दिया हुआ है। इसमें आपको कुछ छूट दिए जाएंगे, आप इसे देख सकते हैं। इन सभी पदों के लिए आपको एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी, जिसमें अनरिजर्व ओबीसी के लिए एक हज़ार लगेंगे। उसके बाद एसटी एससी के लिए आपको सात सौ रुपये देने होंगे। अब हम इन सभी पदों की सिलेक्शन प्रोसेस देख लेते हैं। इसमें आपको दो घंटे के एग्ज़ाम कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देने होंगे, जिसमें आपको सौ प्रश्न मल्टीपल चॉइस के दिए जाएंगे, जिसमें पार्ट फर्स्ट में आपको अस्सी क्वेश्चन प्रोफेशनल सब्जेक्ट में दिए जाएंगे। उसके बाद 20 क्वेश्चन आपको जनरल अवेयरनेस या रीजनिंग की होगी।
इसके बाद इसमें वन बाई थर्ड की रेशियो में आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। इसमें आपको नेगेटिव मार्किंग भी दी हुई है, इसे आप देख लेंगे। One by fourth negative marking दी है, आप इसे देख सकते हैं। इसमें ऑनलाइन सीबीटी रायपुर, बिलासपुर, भिलाई और दुर्ग में कंडक्ट कराया जाएगा। इस प्रकार से यह सभी नोटिफिकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप वहां से जाकर इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और ऑनलाइन का भी लिंक दिया है, वहां से आप इसे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वैकेंसी की जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।